अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel lifestyle with urooj में आज जो मैं आप लोगों के लिए रेसिपी लेकर आई हूँ वो है मज़ेदार कुन्ने की रेसिपी। चलें बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम अपनी रेसिपी की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले मैंने मटन हाफ़ के जी, फिर मैंने मसाले लिए हल्दी one four teaspoon, red chilli powder half teaspoon, crush cumin seed half teaspoon, roasted coriander half teaspoon, salt half teaspoon या to taste, black pepper three to four quantity, clove two quantity, cinnamon one stick. ये मैंने मिट्टी की हांडी में बनाया है, इससे टेस्ट और अच्छा आता है। फिर मैंने इसमें हाफ कप घी लिया और one tablespoon ginger garlic paste डाला। फिर मैंने इसमें एक बड़ी प्याज स्लाइसेस करके डाली। मटन डालकर मैंने इसे भूना, फिर साथ में मैंने सारे मसाले डाल दिए। मसालों को भी इतना भूना कि इसका कच्चापन भी ख़त्म हो गया। फिर मैंने तीन कप पानी डाल के ढक के पकने रख दिया ताकि गोश्त गल जाए। अब मैंने मसाला तैयार किया जिसे पीसकर वन फोर टी स्पून के बराबर था। इस रेशियो से मैंने मसाला तैयार किया जिसमें मैंने लौंग, काली मिर्च, बड़ी इलायची और बादियान के फूल लिए। अब मैंने इसे पाउडर फॉर्म में कर लिया और ऊपर से डालने के लिए गरम मसाला तैयार हो गया। फिर मैंने हाफ टी स्पून काला ज़ीरा लिया जिसे मैंने हल्का सा रोस्ट करके क्रश कर लिया था। अब मैंने ये दोनों मसाले पकने के बाद स्प्रिंकल करने थे। पैंतालीस से पचास मिनट में गोश्त तैयार हो गया था। फिर मैंने इसे अच्छी तरह भूना और दो से तीन टेबल स्पून आटा या मैदे को पानी के साथ पेस्ट तैयार करके ग्रेवी में डाल दिया और साथ साथ मैं चम्मच भी चलाती रही। अब जो मैंने मसाला तैयार किया था वो भी मैंने स्प्रिंकल कर दिया और पंद्रह मिनट के लिए मज़ीद हल्की आंच पर दम पे रख दिया। गरम गरम kunna तैयार है। ऊपर से बारीक कटी अदरक और हरा धनिया भी स्प्रिंकल कर दें और गरम गरम रोटी और naan के साथ सर्व करें। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को like, share, subscribe and comment करना मत भूलिएगा और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।